Bigg Boss 16 के आज के एपिसोड की हाईलाइट रही शालीन और MC Stan के बीच हुई लड़ाई, जहाँ इस लड़ाई में सुम्बुल और टीना भी आमने सामने होते दिखे। तो चलिए शुरू करते हैं Bigg Boss 16 का एपिसोड 48। तो बिग बॉस एंथम से होती है एपिसोड की शुरुआत। इसके बाद शिव अर्चना को अपनी ड्यूटीज़ करने के लिए कहते दिखे, जहाँ अर्चना ने कहा कि जब उसका मन होगा वो तब ड्यूटी करेगी। वहीं शिव कैप्टन साजिद को कहते दिखे कि अर्चना काम नहीं कर रही, वो कह रही है कि मेरा मन होगा तब काम करूंगी। वहीं सौंदर्या कहती दिखी कि मैं छोटी छोटी चीज़ों को लेकर कितना स्ट्रेस ले रही हूँ, लेकिन किसी को इस बात का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वहीं अर्चना इस बात पर सौंदर्या को कहती दिखी कि तुम यहाँ पर प्यार करने आई हो या फिर गेम खेलने। अर्चना की इस बात पर गौतम अर्चना पर गुस्सा होते हुए दिखे। वहीं साजिद ने निमृत से कहा कि अर्चना से पूछो कहीं उसकी तबीयत ठीक नहीं है तो हम उसे काम के लिए फोर्स नहीं करेंगे। वहीं इस बात पर अर्चना ने कहा कि मेरी तबीयत ठीक है, मेरा मन है इसलिए मैं सो रही हूँ। वहीं निमृत ने जाकर साजिद को सारी बात बताई। साजिद ने अर्चना को 20 मिनट में काम करने की चेतावनी दी और काम नहीं करने पर उसे सजा देने को कहा। वहीं अर्चना ने काम करने से मना किया, जिस पर साजिद ने अर्चना के सारे कपड़े और सामान जेल में डाल दिया। वहीं साजिद और गौतम सुम्बुल की जनरल नॉलेज को लेकर मस्ती मजाक करते हुए दिखाई दिए। वहीं अर्चना गौतम और सौंदर्य को कहती दिखी कि प्रियंका नॉमिनेशन से बचने के लिए साजिद की चेली बन रही है। वहीं प्रियंका गौतम से पूछती दिखी कि अर्चना मेरे बारे में क्या बोल रही थी नॉमिनेशन को लेकर। इसके बाद लॉन्गसन, शॉर्टसन, अब्दू और साजिद ने प्रियंका के साथ कुछ सवाल जवाब किए। इसके बाद बिग बॉस ने कैप्टन साजिद के नॉन फेवरेट सदस्यों को मौका दिया साजिद को कैप्टनसी से हटाकर खुद कैप्टन बनने का, जहां इस टास्क में नॉन फेवरेट सदस्यों को कैप्टन सहित उनके फेवरेट सदस्यों को मार गिराना था। इसके लिए बारी बारी बिग बॉस द्वारा एक्टिविटी एरिया में बुलाकर किसी फेवरेट सदस्य को कैसे मारना है ये बताया जाएगा। अगर फेवरेट सदस्य ज़्यादा नॉन फेवरेट सदस्यों की मार से बच जाएंगे तो कैप्टन साजिद की हुकूमत बरकरार रहेगी, और अगर नॉन फेवरेट सदस्यों ने ज़्यादा फेवरेट सदस्यों को मार गिराया तो साजिद की हुकूमत खत्म हो जाएगी। वहीं इस टास्क में टीना, शालीन और सुम्बुल नॉन फेवरेट होते हुए भी कैप्टन साजिद की टीम में मिल गए। वहीं अर्चना कहती दिखी कि अगर मेरे डिज़ाइनर कपड़ों का कुछ हो गया तो इसका जिम्मेदार कौन होगा। वहीं बिग बॉस ने नॉन फेवरेट सदस्यों को एक्टिविटी एरिया में बुलाकर सबसे पहले निमृत को मारने को कहा, जहाँ नॉन फेवरेट सदस्य को कुछ ऐसा करना था जिससे निमृत आधे घंटे में दो बार ड्रेस बदल ले, जहाँ नॉन फेवरेट सदस्यों ने निमृत पर कॉफ़ी गिराने की रणनीति बनाई। वहीं टीना ने निमृत को कपड़े नहीं बदलने का हिंट दे दिया, जिससे निमृत आधे घंटे सबसे बचती बचाती रही और एंड में निमृत को मारने में नॉन फेवरेट असफल हो जाते हैं। वहीं प्रियंका कहती दिखी कि बाहर आते ही अलग हो जाओ और उस सदस्य पर फोकस मत करो जिसे मारना है, ताकि उन्हें हम पर शक नहीं हो। वहीं सेकेंड राउंड में MC Stan को मारने का आदेश दिया, जहां नॉन फेवरेट सदस्यों को आधे घंटे में MC Stan से एक रैप गंवाना था। वहीं टीना को मिले, टीना से मिले हिंट पर MC Stan भी कार्य में नॉन फेवरेट सदस्यों से मरने से बच गए। वहीं इसके बाद Shiv को मारने का आदेश आया, जहां नॉन फेवरेट सदस्यों को एक कुछ ऐसा करना था जिससे कि घर में दो बार ये अनाउंस हो कि Shiv अपना माइक पहन ले, जहां सुम्बुल से मिले हिंट के आधार पर Shiv भी मरने से बच जाते हैं। और चूंकि पांच फेवरेट सदस्यों में से तीन को मारने में नॉन फेवरेट सदस्य असफल हो जाते हैं, इसलिए नॉन फेवरेट सदस्य अपना टास्क हार जाते हैं और साजिद की हुकूमत घर में बरकरार रहती है। वहीं टास्क हारने के बाद गौतम प्रियंका पर ढंग से टास्क नहीं करने का ब्लेम देते दिखे, जहां प्रियंका और गौतम के बीच में झड़प भी देखने को मिलती है। वहीं टास्क के दौरान हुई अनबन पर Shiv और शालीन बात करते दिखे। वहीं अर्चना रोते हुए सौंदर्य को कहती दिखी कि इन लोगों ने मेरे सारे डिजाइनर कपड़े ऐसे डाल दिए हैं, कितने गंदे लोग हैं ये। वहीं Shiv Stan को कहते दिखे कि ये शालीन टास्क के वक्त सबके सामने जानबूझकर ड्रामा करता है। वहीं निमृत कहते दिखे कि टीना ने आज हमारा साथ दिया है, अब हमें भी उसे कैप्टन बनने का एक मौका देना चाहिए। वहीं Shiv Stan को कहते दिखे कि इन्हें क्या लगता है, ये चार दिन हमारे साथ बैठेंगे और हमारी प्रायोरिटीज़ में ये पहले नंबर पर आ जाएंगे। इसके बाद बिग बॉस ने घर की महिला सदस्यों को दो दो की जोड़ी में बनाकर रैंप वॉक करने को कहा, जहां जज बने लड़कों ने टीना और सुम्बुल की जोड़ी को विनर घोषित किया। वहीं अर्चना निमृत से पूछती दिखी कि किसने मेरे कपड़े जेल में डाले थे, जहां Shiv ने कहा कि काम नहीं करोगे तो ऐसा ही होगा। वहीं अर्चना कहती दिखी कि तुम सबकी कल मैं सलमान सर से कहकर क्लास लगवाऊंगी। वहीं साजिद ने कहा कि अर्चना को बोलो अगर मुझसे लड़ना है तो सामने से आकर लड़े, जहां इस पर शालीन कहते दिखे कि सर आप क्या ही कर लोगे। वहीं शालीन की इस बात पर साजिद स्टैन और Shiv को कहते दिखे कि शालीन जानबूझकर पंगे लेने की कोशिश कर रहा है। वहीं चलते चलते अचानक टीना के पैर में मोच आ जाती है, जहां शालीन टीना के पैर की मोच निकालते नजर आते हैं, लेकिन टीना उन्हें मना करती दिखी कि मेरे पैर में दर्द हो रहा है, शालीन मेरा पैर छोड़ दो। जहां शालीन द्वारा पैर नहीं छोड़ने पर MC Stan उन्हें गाली बोलते हुए गुस्से से निकल जाते हैं। इस पर शालीन भी शालीन को भी गुस्सा आ जाता है और देखते ही देखते दोनों में इतना बड़ा झगड़ा हो जाता है कि दोनों एक दूसरे को मारने के लिए आतुर हो जाते हैं। वहीं शालीन को मारने के लिए दौड़े MC Stan को शालीन अपने हाथों से जकड़ लेता है, जिससे मामला और भी ज़्यादा बिगड़ जाता है। इसी बीच शालीन से बात करने गई टीना सुम्बुल पर भड़क जाती है, क्योंकि सुम्बुल शालीन को किसी से बात करने ही नहीं दे रही थी। तो ये था Bigg Boss 16 का एपिसोड 48। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए देखते रहिएगा CINEMA WINEMA।